हेलो बच्चों, तो मेरा नाम है डॉक्टर नितिन शर्मा और मैं एनाटॉमी से पीजी कर रहा हूँ। मैं आप लोगों को एनाटॉमी पढ़ाऊँगा। देखो, एनाटॉमी जनरली आपने सुना ही होगा कि बड़ा हार्ड सब्जेक्ट होता है, टिपिकल होता है, समझ में नहीं आता लोगों को। लेकिन मेरा वादा है आपसे कि एक बार आप एनाटॉमी मुझसे अच्छे से समझो, जो मैं आपको पढ़ाऊँ अच्छे से समझो, बहुत ईजी लगेगी आपको वो। मेरी भी यूजी में जब मैं पढ़ता था तो एनाटॉमी बड़ी ईजी सब्जेक्ट लगती थी मुझे, है ना। क्यों? क्योंकि उसको बस समझना पड़ता है अच्छे से कि ये होती क्या है, है ना। तो आप लोगों को सिर्फ समझना है। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। एनाटॉमी। एनाटॉमी होती क्या है? देखो, एनाटॉमी हम किसी भी बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर, कोई भी जीवित स्ट्रक्चर है या कोई भी बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर है, हम उसकी स्टडी करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं? एनाटॉमी। देखो, the study of biological structure, ठीक है। हम किसी भी बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर की हम पढ़ाई करते हैं उसे क्या बोलते हैं? एनाटॉमी। अब हमारे कोर्स में क्या आता है? Veterinary anatomy. तो वेटनरी एनाटॉमी क्या होती है? यही चीज, the study of structure of any animal, body of the animal, है ना। जब हम किसी भी एनिमल की बॉडी का स्ट्रक्चर करेंगे तो फिर उसे क्या बोलेंगे? Anatomy, veterinary anatomy. तो वेटनरी एनाटॉमी क्या होती है? वेटनरी एनाटॉमी क्या होती है? The study of structure of body of animals. समझे? जानवरों की हम बॉडी की स्ट्रक्चर को जब हम पढ़ते हैं तो उसे क्या बोलते हैं? वेटनरी एनाटॉमी बोलते हैं, ठीक है। ये हमारा वेटनरी एनाटॉमी हो गई, है ना। अब वेटनरी एनाटॉमी हम कोई भी जो एनिमल है उसकी बॉडी किस किस चीज से मिलकर बनी होती है? देखो, सबसे पहले किस किस चीज से मिलकर बनी होती है? बोन। भाई हमारी बॉडी में, किसी भी एनिमल बॉडी में बोन होता ही है, बोन होती हैं, सेल होती हैं, है ना, टिश्यूज होती हैं, ठीक है, और ऑर्गन्स होते हैं। जैसे ऑर्गन्स है ना, लंग्स होता है, अपने हार्ट होता है, फेफड़े होते हैं ना, और और भी किडनी होती है, बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं ना। तो टिश्यूज पाए जाते हैं, बोन्स पाई जाती है, मसल्स पाई जाती हैं, ठीक है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं एक्सेट्रा, ठीक है। हमारे नर्व सप्लाई होती है, न्यूरॉन्स पाए जाते हैं ना, ब्रेन होता है हमारा पूरा, ब्रेन हो गया, नर्व सप्लाई हो गई, ब्लड सप्लाई, ये सब हम किस में पढ़ते हैं? हार्ट एंड ब्लड वेसल्स, ये सब मिलकर पूरे क्या बनाते हैं, हम सब एनाटॉमी में पढ़ते हैं ये सारी चीजें, ठीक है। इन सब चीजों से मिलकर पूरे किसी भी एनिमल की एनाटॉमी तैयार होती है, ठीक है। अब जनरली, ठीक है, ये आपको समझ आ गया कि एनाटॉमी क्या होती है और एनाटॉमी में क्या क्या चीजें आती हैं। ये सारी चीजें एनिमल्स की सारी मिलकर क्या बनाती हैं, एक पूरी एनाटॉमी बनाती है। इन सब की स्टडी को हम क्या बोलते हैं, एनाटॉमी बोलते हैं, ठीक है। हम सबसे पहले पढ़ेंगे, देखो एनाटॉमी में सबसे पहले हम पढ़ते हैं बोन्स के बारे में, है ना। जनरली बोन्स क्या होती हैं, ठीक है। तो पहले हम पढ़ते हैं स्केलेटल सिस्टम। स्केलेटल सिस्टम क्या होता है? अब इस हमारी स्केलेटल सिस्टम क्या होता है, जैसे हमारी पूरी बॉडी में पूरा ढांचा हमारी एनिमल बॉडी का कैसे तैयार होता है, उसे क्या बोलते हैं, स्केलेटल सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। तो स्केलेटल सिस्टम है क्या? अब देखो जो स्केलेटल सिस्टम है मेनली किस किस से बना होता है। Skeletal system is mainly made by bone and some cartilage. Mainly skeletal system दो चीजों से मिलकर बना होता है, बोन से और कार्टिलेज से, ठीक है। हम पढ़ेंगे आगे कि जैसे कई बोन होती है उनके ऊपर कार्टिलेज अटैच होता है ना। ये तो क्या बोन एंड कार्टिलेज से मिलकर बना होता है स्केलेटल सिस्टम, ठीक है। अब ये क्या होता है, इसमें स्केलेटल सिस्टम में ब्लड सप्लाई भी होती है, ब्लड एंड नर्व सप्लाई होती है इसमें, ठीक है। एक तरह का क्या है, ये जीवित टिश्यू है, लिविंग टिश्यू है ये। भाई हमारा जो स्केलेटल सिस्टम है वो एक तरह का लिविंग टिश्यू है। कैसे लिविंग टिश्यू है? ये खुद इसकी ग्रोथ करता है। Skeletal system have growth property, भाई खुद की ये वृद्धि करने की क्षमता रखता है। बोन है, बोन की क्या होती है, इसमें बोन का यूनिक कैरेक्टर होता है। बोन खुद अपने आप में वृद्धि करती है, धीरे धीरे बढ़ती है, ग्रोथ करती है और खुद ही क्या होती है, डिग्रेड भी होती है या फिर डेथ भी होती है इसकी, यानी ग्रोथ इसकी रुक भी जाती है ना, बोन का मरना ऐसे बोलते हैं कई बार, ठीक है। ये लिविंग टिश्यू है, ब्लड एंड नर्व सप्लाई करवाती है, बोन और कार्टिलेज से मिलकर बना होता है पूरा स्केलेटल सिस्टम, ठीक है। एक मेन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज कि जो स्केलेटल सिस्टम में जो बोन होती है, ये हमारी बोन है, इस बोन में bone is harder than five time harder, यानी पांच गुना ज्यादा ये हार्ड होती है किससे, स्टील से, फाइव टाइम।
स्टील देखी होगी आप सबने, उससे पांच गुना ज्यादा हार्ड होती है ये बोन, है ना। अब बोन देखोगे अपने प्रैक्टिकल में जब आपको सब कुछ क्लियर होगा, बोन को कभी पकड़ के देखना, वो स्टील से पांच गुना ज्यादा हार्ड होती है, ठीक है। अब ये तो हो गया हमारा स्केलेटल सिस्टम के भाई किस किस से बना होता है, बोन कार्टिलेज से होता है, क्या क्या चीजें इसमें होती है। अब इसके फंक्शन क्या क्या है भाई, ये पूरा स्केलेटल सिस्टम है, ये हमारी बॉडी में करता क्या काम है ये भी तो हमें पता होना चाहिए। स्केलेटल सिस्टम हमारी बॉडी में क्या क्या काम करता है ये भी तो हमें पता होना चाहिए। तो क्या क्या काम करता है ये देखो, सबसे पहले हेल्प इन मूवमेंट, जो हमारी गतिविधि, जितनी भी गतिविधि होती है, हम चलते हैं, करते हैं, उठते हैं, बैठते हैं ना, उन सब में ये हेल्प करता है। हेल्प इन मूवमेंट, मूवमेंट को क्या बोलते हैं, गतिविधि इन बॉडी, ठीक है। ये इसका पहला फंक्शन हो गया। दूसरा फंक्शन देखो, जितनी भी हमारी बॉडी में ये पूरा हमारा स्केलेटल सिस्टम है, इसमें जितनी भी हमारी मसल्स होती हैं वो किससे अटैच होती हैं, मतलब जो स्केलेटल सिस्टम होता है वो मसल्स को क्या प्रदान करता है, अटैचमेंट प्रदान करता है, ठीक है। तो help in attachment to muscles, यानी मसल से जुड़ता है। जितनी मसल्स होती हैं हमारी बॉडी में, हम पढ़ेंगे धीरे धीरे कौन कौन सी मसल्स होती हैं हमारी बॉडी में, तो उन सबको क्या करता है ये अटैचमेंट करवाता है ताकि सपोर्ट मिले। थर्ड चीज, जो हमारे जितने भी हमारी बॉडी में ऑर्गन होते हैं, जैसे हार्ट है, हार्ट हमारा कहाँ होता है, यहाँ होता है, ठीक है। किडनी कहाँ होती है हमारी, राइट एंड लेफ्ट, दो किडनी होती है, पता ही होगा आपको, फेफड़े होते हैं, उन सब के लिए ये प्रोटेक्शन का काम करती है, ठीक है, प्रोटेक्ट the vital organs. अगला देखो, जो स्केलेटल सिस्टम है वो क्या करता है, बॉडी को शेप प्रदान करता है हमारी को, शेप ऑफ बॉडी किसकी वजह से होती है भाई, बॉडी है वो किस शेप की बनेगी। जैसे हमारी एनिमल बॉडी कैसे बनी होती है, ऐसे होती है ह्यूमन की, और एनिमल की कैसे होती है, ऐसे होती है। तो ये अलग अलग शेप दी हुई है, किसने दी हुई है ये, हमारे पूरे स्केलेटल सिस्टम नहीं दी हुई है कि कैसी शेप में एनिमल बनी होती है। हॉर्स अलग दिखता है, घोड़ा है ना, आपको गाय अलग दिखेगी, कुत्ता अलग दिखेगा, ये सब अलग अलग दिखता है। तो शेप ऑफ बॉडी ये देता है, ठीक है। अगला इसका फंक्शन है कि जो मिनरल्स होते हैं हमारी बॉडी में वो कहाँ रिजर्व होते हैं, तो स्केलेटन क्या काम करता है, रिजर्वायर ऑफ मसल ओ मिनरल्स, जैसे कैल्शियम, फास्फोरस है ना, इन सब का रिजर्वायर किस में होता है, कैल्शियम, फास्फोरस, सल्फर, वो स्केलेटन सिस्टम काम करता है इसका, ठीक है। एक फंक्शन और है इसका लास्ट, यदि हम देखें, यहां देखते हैं कि ये bone marrow formation, reservoir for bone marrow, Reservoir for red cell और बोन मैरो। जो बोन मैरो होती है वो किसमें होती है? इस स्केलेटल सिस्टम में ही प्रेजेंट होती है। ये अभी मैं आपको बताऊंगा कहाँ कैसे प्रेजेंट होती है, लेकिन जितने भी हमारे रेड ब्लड सेल बनती है हमारी बॉडी में, बोन मैरो बनती है ना, उन सबका रिजर्वायर का काम करता है हमारा कौन? ये स्केलेटन सिस्टम। अब देखो हमने ये तो पढ़ लिया स्केलेटन सिस्टम क्या होता है। अब किस किस बना होता है ये? बोन से और सम कार्टिलेज से मिलकर बना होता है। लेकिन बोन क्या होती है, कितने टाइप की बोन होती है, है ना, पहले हमें ये भी तो पता होना चाहिए कि भाई हमने बोन तो पढ़ लिया, हमें स्केलेटन सिस्टम भी हमें पता है कितने टाइप का होता है, आगे आगे हम पढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले हम समझते हैं बोन क्या होती है, ठीक है। तो हम पढ़ेंगे बोन। देखो अब हम पढ़ते हैं बोन। बोन क्या होती है भाई, ठीक है, बोन यानी हड्डी, ये आपको पता ही है सबको। जो बोन होती है, bone is a living tissue, मैंने आपको बताई है अभी तक भाई, ये क्या पूरा लिविंग टिश्यू है। कैसे है लिविंग टिश्यू? क्योंकि इसमें खुद में ग्रोथ होने की क्षमता होती है अपने आप में, ये ग्रोथ भी करवाता है, मरता भी है, है ना, सब चीज होती है इसमें। Living tissue, bone is a hard structure, ठीक है। हार्ड स्ट्रक्चर कितनी होती है बताया मैंने आपको, स्टील से फाइव टाइम ज्यादा होती है, स्टील से फाइव टाइम ज्यादा होती है, ठीक है, ध्यान रखना। तो bone is a hard structure and more than five time steel, ठीक है, ये अपने समझ आ गया अभी तक क्या होता है बोन। अब देखो बोन के हम कंपोजिशन पढ़े हम पहले कि बोन किस किस चीज से मिलकर बनी होती है, पहले हम ये भी तो पढ़े भाई, अलग अलग शेप होती है बोन की, ध्यान रखना। जैसे अभी हम पढ़ेंगे धीरे धीरे कौन कौन सी फोरलिम्ब में बोन होती है ना, स्कल में, और कहाँ कहाँ कैसे कैसे बोन होती है। पहले ये पढ़ो कि composition of bone, composition of bone मतलब बोन किस किस चीज से मिलकर बनी है, ठीक है। अब देखें हम कि कंपोजिशन ऑफ बोन, तो बोन क्या है? एक मिनरलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू है ये, यानी बोन एक तरह का कनेक्टिव टिश्यू है। और कैसा कनेक्टिव टिश्यू? जिसमें मिनरल्स पाए जाते हैं, बहुत सारे मिनरल्स पाए जाते हैं। वो कौन कौन से मिनरल्स हैं अभी हम आगे पढ़ेंगे। तो बोन सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज कि बोन कैसा कनेक्टिव टिश्यू है, मिनरलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू है, ठीक है। ये रहा मिनरलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है। अब ये जो कंपोजिशन ऑफ बोन है ये कैसे कैसे चेंजेस होता रहता है, वेरी करता है, वेरी अकॉर्डिंग टू एज के अकॉर्डिंग। भाई एक तो यंग कोई बच्चा है उसके बोन में जो कंपोजिशन पाए जाएंगे, मिनरल पाए जाएंगे, वो अलग अलग पाए जाएंगे, है ना। और कोई बूढ़ा आदमी है, कोई जवान है, मैं हूँ, कोई दो साल का बच्चा है, एक मेरे पिताजी हैं, सब में अलग अलग बोन में अलग अलग कंपोजिशन पाए जाते हैं। तो देखो वेरी है, उसमें एज के अकॉर्डिंग होता जाता है और साइट के अकॉर्डिंग होता जाता है। साइट मतलब भाई पैर की हड्डी है, हाथ की हड्डी है, सिर की हड्डी है, इन सब में जो कंपोजिशन होता है वो पूरा अलग अलग पाया जाता है, ठीक है।
आया यहां तक समझ में? अब कौन कौन से मिनरल्स होते हैं? देखो दो टाइप, दो तरह के मिनरल होते हैं। एक होता है inorganic mineral salt, inorganic mineral salt, और एक होता है ऑर्गेनिक मिनरल सॉल्ट। ये ध्यान से समझना, ऑर्गेनिक मिनरल सॉल्ट। ये बोन में दो तरह के मिनरल सॉल्ट पाए जाते हैं, एक होता है इनऑर्गेनिक, एक होता है ऑर्गेनिक। इसमें इतना बस हमें याद रखना है कि इनका रेशो कितना होता है, यानी कौन कितना पाया जाता है। तो ये टू रेस टू वन में प्रेजेंट होते हैं बोन में। टू रेस टू वन मतलब भाई इसमें यदि ये दस इनऑर्गेनिक मिनरल हैं तो ये कितने होंगे, पाँच। आ रहा है समझ में? ये अपन रेशो निकालते हैं ऐसे। अब ये याद कैसे करना है, देखो बड़ी अच्छी सी ट्रिक है एक, आप लोग कभी नहीं भूलोगे। कैसे भाई, इनऑर्गेनिक वर्ड है इसको लिख लिया, एक लिख लिया ऑर्गेनिक वर्ड को। कौन सा बड़ा वर्ड है? इनऑर्गेनिक बड़ा वर्ड है, पता चल रहा है साफ, इन ज्यादा आ रहा है इसमें, तो जो बड़ा वर्ड है उसके आगे ज्यादा ऑन, उसका ज्यादा अमाउंट होता है हमारी बॉन्ड में, ठीक है। इतना ध्यान रख लेना बस, ये अपना इजी हो गया याद, ठीक है। तो इनऑर्गेनिक मिनरल सॉल्ट और ऑर्गेनिक मिनरल सॉल्ट का रेशो कितना होता है, टू रेस टू वन, ये याद रखना आप सभी, ठीक है। अब ये तो हमारा हो गया, लेकिन कौन कौन से कंपोनेंट हमारे पाए जाते हैं बोन में, ये अभी अपन को याद रखना जरूरी है। जैसे मैं यहां लिख देता हूं, ध्यान से समझना। पहला होता है कैल्शियम फॉस्फेट, कैल्शियम फॉस्फेट कितना होता है कैल्शियम फॉस्फेट, 86%। बोन में, पूरी बोन में जो हमारी बोन होती है, बोन कैसी होती है, ये हमारी पूरी बोन हो गई, ठीक है, ये हमारी पूरी बोन हो गई। तो बोन में 86% क्या होता है, कैल्शियम फॉस्फेट, ठीक है। दूसरा आता है कैल्शियम कार्बोनेट। भाई ये हो गया हमारा पहला, ये हो गया हमारा दूसरा, कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट कितना होता है बताओ, सिक्स परसेंट प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये आप लोगों को पता नहीं होगा, कोई नहीं, अभी एक बार याद कर लो जो मैं बता रहा हूं, ठीक है। कैल्शियम फॉस्फेट, फिर कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, ठीक है। अब आता है तीसरा, कौन सा, मैग्नीशियम फॉस्फेट। मैग्नीशियम फॉस्फेट ये कितना होता है बताओ, मैग्नीशियम फॉस्फेट कितना होता है, थ्री परसेंट। हमारी पूरी बोन में मैग्नीशियम फॉस्फेट कितना होता है, थ्री परसेंट। कैल्शियम फॉस्फेट कितना होता है, एटी सिक्स परसेंट, और कैल्शियम कार्बोनेट सिक्स परसेंट, ठीक है। एक last one, the sodium fluoride. एक तो होता है सोडियम फ्लोराइड, एक होता है सोडियम कार्बोनेट।
सोडियम कार्बोनेट, ये कितना मिलकर बनाते हैं? फाइव परसेंट मिलकर बनाते हैं, ठीक है। तो ये हमें हमारे कंपोजिशन सारे याद रखने हैं, ठीक है। देखो, ठीक है, यहां तक हो गया हमारा कि भाई कौन कौन से हमारे कंपोजिशन प्रेजेंट होते हैं बोन में। अब सबसे बड़ी बात, ये तो हमने पढ़ लिया कि बोन होती क्या है और ये किस किस चीज़ से मिलकर बनी होती है, लेकिन बोन बनती कैसे है, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं जिससे बोन बनती है। आ रहा है समझ में आपके? भाई कोई तो प्रोसेस होता होगा। हम लोग पैदा होते हैं, हम लोग कैसे पैदा होते हैं? कोई ना कोई प्रोसेस होता है हर किसी चीज के बनने का। ऐसे ही the formation of formation of bone, यानी हड्डी के निर्माण को क्या कहते हैं? इधर देखो, the process of formation of bone is called ossification. क्या कहते हैं? ओसिफिकेशन। आया समझ? ओसिफिकेशन क्या होता है? द हड्डी के निर्माण के जो प्रोसेस होता है पूरा, उसको क्या बोलते हैं? ओसिफिकेशन कहते हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है, बस इतना ही याद रखना है, कैसे बनती है क्या बनती है वो छोड़ो, सिर्फ अपन को इतना याद रखना है कि ओसिफिकेशन बोला जाता है बोन के फॉर्मेशन को, ठीक है। ये तो हमारा हो गया पूरा बोन हो गया, कंपोजिशन हो गई और बोन का निर्माण हो गया कि भाई बोन बनती कैसे है। अब हमें ये तो पढ़े कि बोन कितने टाइप की होती है। तो अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है? The classification of bone, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ बोन। ये मिटा दूं है ना, देखो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है द क्लासिफिकेशन ऑफ बोन, यानी बोन के प्रकार। बोन कितने प्रकार की होती है, कौन कौन से टाइप की बोन प्रेजेंट होती है, ठीक है। इसमें हम पहला पढ़ेंगे लॉन्ग बोन। लॉन्ग बोन क्या होती है, इसके नाम से ही पता चल रहा है, यानी लंबी होगी। अब लंबी होने का मतलब इतना नहीं है कि इतनी लंबी होगी, लंबी मतलब कंपेरेटिवली, मतलब जैसे कुछ बोन होती है इतनी सी, ठीक है, तो कुछ बोन है इतनी, तो ये क्या है, इसके कंपेयर में लॉन्ग है, तो इसे इसलिए बोलते हैं अपन लॉन्ग बोन, ठीक है, और इसे बोलते हैं अपन शॉर्ट बोन, ठीक है। ऐसे ही अलग अलग टाइप की बोन होती हैं। तो पहले पढ़ेंगे हम लॉन्ग बोन। लॉन्ग बोन होती क्या है, देखो बड़ा इजी है ये पढ़ना समझना, क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है। देखो मैं आपको बताता हूं एक छोटी चीज। लॉन्ग बोन मतलब पहले हम स्ट्रक्चर देखते हैं।
ये हमारी बोन है, लॉन्ग बोन है पूरी, मान लेते हैं, ठीक है। लॉन्ग बोन में दो तरह की चीजें होती हैं, एक होता है इधर ये सब्सटेंस, एक होता ये सब्सटेंस पूरा हो गया, ठीक है। एक तो ये सब्सटेंस हो गया और एक इधर होता है एक सब्सटेंस, ठीक है। हालांकि ये सब्सटेंस सभी जगह होता है लेकिन पतली लेयर में होता है थोड़ा थोड़ा, लेकिन इधर ज़्यादा होता है, ठीक है। ये बस समझने के लिए है, अपने ध्यान रखना। ये पूरी लॉन्ग बोन है, इस लॉन्ग बोन में ये कौन सा सब्सटेंस है, स्पॉन्जी सब्सटेंस बोलते हैं इसको, ठीक है। लॉन्ग बोन में नहीं, सारी बोन्स में पाया जाता है, और इसे क्या बोलते हैं, कॉम्पैक्ट सब्सटेंस। मैं आपको इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि जब मैं पढ़ाऊंगा तो ये समझ में नहीं आएंगे आपकी चीजें, इसलिए एक बार पहले ये समझना जरूरी है, ठीक है। एक होता है कॉम्पैक्ट सब्सटेंस, बीच में एक कैविटी प्रेजेंट होती है, ये वाली, ये पूरी क्या है, ये एक कैविटी है, इसे क्या बोलते हैं अपन, मेडुलरी कैविटी, मेडुलरी कैविटी। और ये मेडुलरी कैविटी में क्या होता है, बोन मैरो भरी होती है, बोन मैरो क्या होती है, फिल्ड होती है, इसमें भरी होती है, ठीक है। ये बस अपन को इतना सा समझना है कि लॉन्ग बोन में मेडुलरी कैविटी बीच में होती है, और ये करेक्टरिस्टिक फीचर है इसका, यूनिक करेक्टर है बिल्कुल लॉन्ग बोन का कि मेडुलरी कैविटी का प्रेजेंट होना। शॉर्ट बोन में, फ्लैट बोन में, है ना, जितने भी टाइप होते हैं किसी में मेडुलरी कैविटी नहीं होती, सिर्फ लॉन्ग बोन में होती है, ठीक है। जबकि ये सब्सटेंस, ये सब्सटेंस, ये तो सब में पाया जाता है, ठीक है, लेकिन मेडुलरी कैविटी सिर्फ लॉन्ग में होती है। अब देखो ये लॉन्ग बोन का स्ट्रक्चर आ गया, तो लॉन्ग बोन आर लॉन्ग, ठीक है, होलो, होलो दिख रही है आपको, बीच में कैविटी है, ठीक है। They are long hollow and hard structure, hard structure हो गई, दिख रहा है आपको। They are weight bearing bone. Weight bearing bone कैसे है ये, देखो मैं आपको समझाता हूं। ये अपना एनिमल हो गया, ठीक है, जैसे डाई उसके पर्पज से आप देखो, ठीक है, ये अपना एनिमल है ना, ऐसे समझो आप, ठीक है। अब देखो ये अपना क्या हो गया, फॉरलिम हो गया। इस फॉरलिम में और ये अपना हाइंडलिम हो गया, ये हाइंडलिम, ये फॉरलिम। फॉरलिम में जो अपनी ऊपर की बोन होती है ये कौन सी होती है, ये तो हो गई स्केपुला।
ये हो गई ह्यूमरस, ये हो गई रेडियस अल्ना, ठीक है। फिर कौन सी आती है? कार्पल आती है, मेटाकार्पल आती है, फेलिंजेज आती है ना, ये भी अपन पढ़ेंगे। बस अभी इतना समझो कि यहाँ पे क्या है, humerus and radius and ulna, ये हो गई ह्यूमरस, ये हो गई रेडियस एंड अल्ना। इधर कौन सी होती है हाइंड लिम्ब में अपन देखें तो ये कौन सी हो गई फीमर, ये कौन सी हो गई tibia and fibula. Weight bearing इसलिए बोला जाता है, these are long bone, ये जो चार बोन होती हैं these are in long bones, है ना। तो वेट बियरिंग इसके लिए बोला जाता है क्योंकि पूरी एनिमल बॉडी है उसका वेट किस पे आ रहा है, इन्हीं चार बोन्स पे तो आ रहा है, अरे समझ, इसीलिए इन्हें बोला जाता है weight bearing bone, <coughs> sorry weight bearing bone, ठीक है। लॉन्ग बोन को बोला जाता है। तो यूनिक कैरेक्टर क्या है इनका, मैंने अभी भी बताया, मेडुलरी कैविटी प्रेजेंट होती है, मेडुलरी कैविटी प्रेजेंट होती है इनमें, ठीक है। आया समझ में आपको? और मेडुलरी कैविटी में क्या होता है, बोन मैरो, इनमें बोन मैरो प्रेजेंट हो गई, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल कौन कौन सी है, ह्यूमरस और फीमर और रेडियस एंड अल्ना और टीबिया एंड फीबुला, ठीक है। आया समझ में आपको? ये तो गई हमारी लॉन्ग बोन। दूसरी हम पढ़ते हैं modify long bone. Modify long bone, modify long bone कौन सी होती हैं? They are long in structure, long तो होती हैं ये बोन, लेकिन मेडुलरी कैविटी इनमें एब्सेंट होती है, मेडुलरी कैविटी एब्सेंट। ऐसी कौन सी बोन आ गई भाई जो लॉन्ग तो है और मेडुलरी कैविटी एब्सेंट है, तो उसका एग्जाम्पल क्या है? Example is clavicle bone. Clavicle bone कहाँ होती है? डॉग में प्रेजेंट होती है, डॉग में, रैबिट में, है ना। जब आप इनके स्ट्रक्चर देखोगे आपको बिल्कुल समझ आ जाएगा। अगला है अपना miniature long bone. Miniature long bone, अब ये क्या होती है मिनिएचर लॉन्ग बोन? भाई ये बोन लॉन्ग तो होती है, नहीं sorry, they are long bone, miniature bone is long bone but small in size, small in size. जैसे मेटाकार्पल हो गई, है ना, मेटाटार्सल हो गई। अभी कहाँ होती हैं अभी समझेंगे आप, लेकिन हल्का फुल्का देख लो। ये रेडियस अल्ना हो गई, यहाँ हो गई कार्पल, और यहाँ होती है मेटाकार्पल, ठीक है। तो ये अपनी तीन बोन हो गई। मैं ऊपर से मिटाता हूँ थोड़ा आपको। और हमारी नेक्स्ट बोन हम पढ़ते हैं कौन सी, short bone. Long bone आई समझ आपको? इनको अभी डायग्राम को अपन रहने देते हैं। अब आती है शॉर्ट बोन। शॉर्ट बोन नाम से ही पता चल रहा है स्मॉल इन साइज है ना भाई। स्मॉल मतलब बिल्कुल कोई चींटी के बराबर नहीं, कंपेरेटिवली स्मॉल है ना। तो they are small in size and help in movement of joint, यानी help in movement of joint, या फिर ठीक है कैसे। अब जैसे इसमें कौन आता है, कार्पल आती है। कार्पल किसमें आती है, शॉर्ट बोन में आती है। ये कहाँ होती है, जॉइंट में प्रेजेंट हो रही है, उनके मूवमेंट में हेल्प कर रही है ना, फॉर एग्जाम्पल। और शॉर्ट बोन की एक खास बात और है, they are, they have smooth surface, यानी चिकनी होती है इनकी सरफेस, और सिक्स सरफेस रखती है, जबकि लॉन्ग बोन तो दो चार इतनी रख सकती है बस ज़्यादा, दो या चार रखती हैं, anterior posterior cranial and caudal, लेकिन इसमें सिक्स सरफेस रखती है। For example carpal bone, carpal and tarsal, ठीक है। अब आती है हमारी fifth one is flat bone. नाम से ही पता चल रहा है, यानी फ्लैट होंगी ये। तो these bones are flat triangular bone है ना। ट्रायंगुलर कैसे, अभी थोड़ी देर बाद या फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि जो हमारी स्केपुला होती है, ये मैंने आपको बताया था अभी, स्केपुला ये आती है हमारी किसमें, फ्लैट बोन में आती है। ये वाली बोन यहाँ प्रेजेंट होती है। कैसी होती है ये, फ्लैट होती है दोनों तरफ से, है ना, एकदम चिपटी हुई, और ट्रायंगुलर इन शेप होती है ना, ऐसे ऐसे होती है ना, ट्रायंगुलर इन शेप में होती है लगभग। और they have to surface, या फिर जो दो सरफेस होती हैं फ्लैट बोन की, उनके बीच में कैविटी प्रेजेंट होती है ना, तो टू सरफेस एनक्लोजिंग कैविटी, यानी कैविटी वो कैविटी यानी खाली स्पेस, गुहा, कोई गुफा, तो दोनों सरफेस के बीच में कैविटी प्रेजेंट होती है, ठीक है। ये आगे मैं मिटाता हूं।
और जैसा कि मैंने आपको बताया था ये कौन सा सब्सटेंस है, स्पॉन्जी सब्सटेंस है ना। तो फ्लैट बोन की बिटवीन बोथ सरफेस, यानी दो सरफेस होती हैं इसकी, ठीक है। फ्लैट बोन की दो सरफेस होती है ना, एक लेटरल एक मीडियल, वो हम पढ़ेंगे आगे। तो both surface, between the both surface spongy substance present होता है, स्पॉन्जी सब्सटेंस प्रेजेंट होता है। आया समझ? ये हमारी फ्लैट बोन हो गई। जैसे फॉर एग्जांपल स्केपुला, स्केपुला प्रेजेंट है इसमें, ठीक है। अब हमारी अगली बोन कौन सी है, इर्रेगुलर बोन। अब देखो जो इर्रेगुलर बोन है, they are rough and irregular in shape, irregular in shape. आया समझ? जो इर्रेगुलर बोन होती हैं वो रफ होती हैं और शेप में इर्रेगुलर होती हैं। मेनली प्रेजेंट कहाँ होती हैं, present mainly in mid line of skeleton या फिर mid line of body. For example, example से हम इसको समझते हैं। पहले ही अपन एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसका आता है वर्टिब्री। अब खुद देखो आप, वर्टिब्री कहाँ होती है हमारे, ये हमारी वर्टिब्री है पूरी, है ना, ये तो कहाँ है ये, mid line of the body, ठीक है। ये एनिमल हो गई, वर्टिब्री कहाँ होती है, ये हो गई, तो mid line of the body कहाँ प्रेजेंट होंगी, ठीक है। अब they have the irregular bone have more surface, more surface for attachment to the muscles, for attachment, किसके अटैचमेंट के लिए, मसल्स के लिए, for attachment to the muscles के लिए इरेगुलर बोन में मोर सरफेस होती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने पढ़ लिया वर्टिब्री होता है, ठीक है। हम नेक्स्ट देखते हैं न्यूमेटिक बोन। ये भी मैं मिटा देता हूं, फ्लैट बोन भी। देखो न्यूमेटिक बोन आती है हमारी, न्यूमेटिक बोन सब में प्रेजेंट नहीं होती। Pneumatic bone mainly present in case of birds, mainly present in birds. भाई पक्षियों में ये बोन प्रेजेंट होती है, क्यों? क्योंकि इनकी बोन में एयर सैक्स पाया जाते हैं, एयर फिल्ड कैविटी पाई जाती है ना, एयर फिल्ड कैविटी यानी एयर भरी होती है हड्डियों में। भाई बर्ड्स की हड्डियों में क्या होती है, एयर भरी होती है, इसलिए इन्हें न्यूमेटिक बोन बोलते हैं। और इसीलिए वो इजीली फ्लाई कर सकते हैं, उड़ सकते हैं इजीली, उन्हें भारी भारी नहीं लगता। तो air filled cavity present in bone, ठीक है। तो ये आई गया आपको present in birds, for example humerus in birds, humerus in birds, आया समझ। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं सीसेमॉइड बोन। देखो सीसेमॉइड बोन क्या होती है, they are sesame, sesame का जो बीज होता है उसके तरह की बोन होती है ना, sesame like structure. Sesamoid bone में सीड लाइक स्ट्रक्चर होती है, सीसेम के लाइक, है ना। फिर अगली चीज बड़ी important, they are useful, useful in avoid the friction, avoid the friction in joint. Joint में कई बार फ्रिक्शन आता, घर्षण आता होगा, आपने पढ़ा ही होगा, घर्षण पर सुना ही होगा कि भाई कोई भी किसी भी चीज़ पर दूसरी चीज़ चल रही है तो उसके जो रुकावट की जो क्षमता होती है उसे घर्षण बोलते हैं ना, फ्रिक्शन बोलते हैं। तो friction useful in avoid the friction in joint. For example, example के लिए क्या आएगा इसमें, पटेला बोन। पटेला कहाँ होती है ये पता ही होगा आपको, है ना, घुटनों पे, है ना, अपने घुटनों पे पटेला बोन होती है, ठीक है। फिर एक नेक्स्ट वन लास्ट बच रहा है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है फॉर एग्जाम पर्पस, थोड़ा आप ध्यान से देखो। इसमें आता है visceral bone. Visceral bone, visceral bone मतलब क्या होता है, देखो कुछ हमारी एनिमल बॉडी में कुछ ऑर्गन्स होते हैं, कुछ ऑर्गन्स में, विसरल ऑर्गन्स में कुछ बोन, बोनी स्ट्रक्चर पाई जाती है, हार्ड स्ट्रक्चर पाई जाती है। जैसे बोन्स are, पहले ये लिख लेते हैं, बोन्स प्रेजेंट इन, किसमें प्रेजेंट होती है, विसरल ऑर्गन। आ रहा है समझ में? तो ये हो गई हमारी पूरी visceral bone. For example os cordis, os cordis कहां पाई जाती है, the bone present in heart, in ruminant यानी इन काउ, ठीक है, ध्यान रखना ऑक्स में पाई जाती है, है ना, इन रूमिनेंट। रूमिनेंट के हार्ट में एक बोन पाई जाती है जिसे क्या बोलते हैं, ऑस्कॉर्डिस। अगला एग्जांपल है ऑस्पेनिस। ऑस्पेनिस कहाँ पाया जाता है, the bone present in penis in dog. आ रहा है समझ? एक आता है ऑस्फ्रेनिक।
Os phrenic मतलब bone present in diaphragm in camel, ठीक है। एक होता है ऑस रोस्ट्रेल, ये ध्यान रखना, अच्छे से याद रखना, एग्जाम पर्पज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑस क्या प्रेजेंट होता है ऑस्ट्रेल में? Bones present in os present in os rostrale bone present in pig, ठीक है। Now last one is os opticus. Os opticus कहां होती है? Bones present in sclera in fowl, ठीक है। जो पक्षी होते हैं हमारे, बर्ड्स होते हैं, उनकी स्क्लेरा में पाई जाती है ऑस ऑप्टिकस बोन। तो ये हमारी हो गई the classification of bone. Bone के हमने टाइप पढ़ लिए कई, लॉन्ग बोन पढ़ ली हमने, miniature long bone, modified long bone, flat ओ शॉर्ट बोन पढ़ी हमने, फ्लैट बोन पढ़ी हमने, इरेगुलर बोन पढ़ी हमने, ठीक है, न्यूमेटिक बोन पढ़ी हमने, सीसेमॉइड बोन पढ़ी हमने, विसल बोन पढ़ी। तो ये हमारी नौ तरह की बोन्स प्रेजेंट होती हैं हमारी पूरी बॉडी में, ठीक है। तो ये तो हमने पढ़ लिया, चलो बोन। अब हम पढ़ते हैं कि स्केलेटन जो था हमारा वो कितने टाइप का होता है। बोन हमने पढ़ ली कितने टाइप की होती है। अब हमारी बॉडी में स्केलेटन दो पार्टों में डिवाइडेड हुआ हुआ है कि भाई पूरी बॉडी है, इसका जो जितने भी स्केलेटन है पूरी बॉडी का, एनिमल बॉडी का, उसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है ना, वो हम पहले पढ़ते हैं। टाइप ऑफ स्केलेटन। स्केलेटन हमारी बॉडी में दो पार्टों में डिवाइड किया गया है। पहला एक्सियल स्केलेटन, दूसरा अपेंडिकुलर स्केलेटन, ठीक है। अब देखो एक्सियल स्केलेटन कौन सा होता है? वो सारी हड्डियां, वो सारी बोन्स जो पूरी बॉडी का हमारी का एक्सिस तैयार करती है। एक्सिस मतलब ये मिडिल पार्ट है ना, तो जो मिडिल पार्ट तैयार करती है, वैसी कौन कौन सी बोन है? स्कल हो गई हमारी, भाई हमारी पूरा सिर है उसको क्या बोलते हैं? स्कल बोलते हैं ना। हेड की जितनी बोन होती है उन्हें स्कल बोला जाता है। तो पहले हो गई स्कल की बोन सारी, the bones of बोन्स ऑफ स्कल। दूसरी वर्टिब्री कॉलम, वर्टिब्री जितनी भी होती है ना, अरे समझ में, ये हमारी पूरी एक्सिस बनाती है भाई। ये हमारा ये हो गया पूरी पीछे वाला, ये वर्टिब्री हो गई पूरी हमारी, रिब्स हो गई, स्टर्नम हो गई, है ना, रिब्स हो गई और स्टर्नम हो गई। तो ये हमारी क्या बनाती है, एक्सियल स्केलेटन बनाती है ये सारी बोन मिलकर। जबकि अपेंडिकुलर स्केलेटन में कौन कौन सी आती हैं, the bones of forelimb and hind limb. Forelimb की बोन और हाइंड लिम्ब की बोन जितनी भी होती हैं वो सब हमारी किस में आती हैं, अपेंडिकुलर स्केलेटन में आती है, ठीक है। अब इन दोनों स्केलेटन में जितनी भी तरह की बोन पाई जाती हैं, जैसे स्कल की बोन हुई, वर्टिब्री की हुई, रिब्स हुई, स्टर्नम हुई, बोन्स ऑफ फोरलिम्ब हुई, हाइंड लिम्ब हुई, ये सब हम धीरे धीरे अब पढ़ेंगे, एक एक करके हम पढ़ते हैं। इससे हमारी पूरी जो एनिमल बॉडी है इसकी बोन्स सारी कवर हो जाएंगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं बोन ऑफ स्कल। भाई सबसे ऊपर से स्टार्ट करते हैं पहले से, तो हम पढ़ेंगे bone of skull. Bones of skull. देखो बोन ऑफ स्कल, स्कल में क्या आता है, the structure of bones of head. Head की जितनी भी बोन होती है किसमें आती है, स्कल में, ना। The bones of head come in skull, ठीक है। अब जो स्कल की बोन होती है, दे द ऑल बोन्स, यानी एक्सेप्ट मैंडिबल, ध्यान रखना। देखो all bones, all bones are joint, are joint together by कौन से जॉइंट के द्वारा, स्यूचर के द्वारा। स्यूचर एक जॉइंट होता है जो कि इमूवेबल टाइप होता है, यानी फाइब्रस जॉइंट में आता है ये। अब जॉइंट में हम आगे पढ़ेंगे जॉइंट कितने टाइप के होते हैं, तीन टाइप के होते हैं, movable, immovable and restricted movement वाले, जो कि एक तो चल सकते हैं, मूवेबल होते हैं, मूव कर सकते हैं, दूसरे बिल्कुल मूव नहीं कर पाते, तीसरे कुछ कुछ मूव कर पाते हैं। तो ये किस में जुड़ी होती है, इमूवेबल जॉइंट के द्वारा ये सारी बोन जुड़ी होती हैं, एक्सेप्ट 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 मैंडिबल। जो मैंडिबल बोन होती है वो सीचर से नहीं जुड़ी होती है, ठीक है। बाकी मैंडिबल को छोड़ के सारी जितनी भी अपनी स्कल की बोन है वो किससे जुड़ी होती है, स्यूचर से जुड़ी होती है, ठीक है। तो ये तो हमारी हो गई बोन ऑफ स्कल। अब जो स्कल की बोन है they are irregular in shape, सबसे बड़ी बात इर्रेगुलर in shape. Shape इनकी इरेगुलर ही होती है ज़्यादातर, ठीक है। अब स्कल की जो बोन है वो दो पार्टों में डिवाइड हुई है, दो पार्टों में डिवाइड की हुई है। एक होती है क्रेनियल बोन्स और दूसरी फेशियल बोन, है ना। अब फेशियल बोन और क्रेनियल बोन कौन सी होती है? देखो फेशियल बोन जो हमारे फेस को तैयार करती है ना, और क्रेनियल बोन जो हमारी क्रेनियल कैविटी को तैयार करती है। तो हम क्रेनियल बोन कौन कौन सी होती है, मतलब पहले कौन कौन सी होती है अभी हम पढ़ेंगे, लेकिन the cranial bone क्या करती है? कंपोज्ड बनाती है किसको? क्रेनियल कैविटी, क्रेनियल कैविटी तैयार करती है। इस क्रेनियल कैविटी में क्या क्या होता है? ब्रेन, ठीक है, आईबॉल, ईयर, ये सब किसमें प्रेजेंट होते हैं? हमारे क्रेनियल कैविटी में प्रेजेंट होते हैं। और सबसे बड़ी बात, these bones provide passage, यानी रास्ता दिखाती है, किसके लिए प्रोवाइड करवाती है, किसके लिए? स्पाइनल कॉर्ड और ब्लड वेसल्स, ठीक है, और क्रेनियल नर्व, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी क्रेनियल बोन। और फेशियल बोन क्या करवाती हैं? ये हमारे पूरे एनिमल के फेस को तैयार करती है ना, फेस ऑफ एनिमल। तो ये हमारी हो गई cranial bone and facial bone. अब ये कितनी कितनी होती है देखो, अब हम एक एक करके इनकी बोन पढ़ेंगे कि क्रेनियल बोन कितनी होती है ना, फेशियल बोन कितनी होती है, ठीक है। देखो ये पढ़ने से पहले हमें ये समझना जरूरी है, स्कल में जितनी भी बोन होती हैं, क्रेनियल बोन और फेशियल बोन, कुछ बोन पेयर्ड फॉर्म में होती है, यानी डबल फॉर्म होती है। जैसे हम पढ़ेंगे फ्रंटल बोन, तो फ्रंटल बोन कितनी होती है? दो होती है, एक यहाँ एक यहाँ, दोनों मिलकर यहाँ बनाती है। फिर आती है पैराइटल बोन, पैराइटल बोन भी पेयर्ड होती है। फिर आती है टेम्पोरल बोन, टेम्पोरल बोन भी पेयर्ड होती है, लेकिन ऑक्सीपिटल बोन सिंगल होती है। ऐसे तो कुछ बोन तो पेयर्ड होती हैं और कुछ सिंगल होती है ना। ये हमें कुछ बोन होती होती है इसमें। अब क्रेनियल बोन कितनी होती है हमारी बॉडी में? Seven. Seven number of cranial bones are present and nine number of facial bone are present. अब ये कौन कौन सी कितनी कितनी होती हैं, कौन पेयर्ड होती है, कौन क्या होती है, ये अभी हम देख लेते हैं, ठीक है। तो अब हम टेबल फॉर्म में बनाते हैं, एक तरफ क्रेनियल बोन एक तरफ फेशियल बोन, ताकि इजीली समझ आएगा, याद रहेगा हमारे। पहले हम पढ़ेंगे क्रेनियल बोन। इधर देखो क्रेनियल बोन, और इधर फेशियल बोन, ठीक है। देखो पहले हम पढ़ते हैं क्रेनियल बोन। क्रेनियल बोन कितनी होती हैं? सेवन होती हैं, सेवन इन नंबर होती हैं, जिसमें से चार तो होती हैं पेयर्ड बोन और तीन होती हैं सिंगल बोन। कैसे? पहले हम पढ़ेंगे फ्रंटल बोन। फ्रंटल बोन कैसी होती है? पेयर्ड होती है, ठीक है, ये हमारे आगे आगे प्रेजेंट होती है ना। दूसरा हम पढ़ेंगे पैराइटल बोन, ये कैसी होती है? पेयर्ड होती है। तीसरा होता है इंटरपैराइटल बोन। इंटरपैराइटल बोन ये कैसी होती है? ये भी पेयर्ड होती है। तीन हो गई। फोर्थ वन आती है टेम्पोरल, ये कैसी होती है? पेयर्ड होती है। तो ये तो हो गई हमारी चार पेयर्ड बोन। अब सिंगल बोन वो कौन कौन सी होती है? एक आती है टेम्प ऑसिपिटल बोन, ये कैसी होती है? सिंगल होती है, एक इन नंबर है ना, एक ही होती है, जबकि ये पेयर्ड मतलब दो दो नंबर में होती है ये हमेशा, ठीक है। अभी मैं आपको समझाऊंगा थोड़ी देर में, रुको। ऑसिपिटल हो गई, एक होती है इथेमॉइड बोन, ये कैसी होती है? सिंगल होती है। और एक होती है स्फेनॉइड बोन, ये कैसी होती है? ये भी सिंगल होती है। आ रहा है समझ में? तो ये हमारी हो गई पूरी सात बोन, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं फेशियल बोन की तरफ आते हैं। भैया फेशियल बोन कितनी होती है, नंबर कितने होते हैं बताओ? अभी अभी बताया था मैंने थोड़ी देर पहले। फेशियल बोन के नंबर होते हैं हमारी बॉडी में नौ, है ना। देखो हमने क्रेनियल बोन पढ़ ली, सात होती हैं। फेशियल बोन कितनी होती हैं? नौ होती हैं। पहली कौन सी आती है? लैक्रिमल बोन। लैक्रिमल बोन कैसी होती है? पेयर्ड होती है, ठीक है। इन नौ बोनों में आठ बोन पेयर्ड होती हैं और वन बोन सिंगल होती है, जबकि क्रेनियल बोन में सेवन थी, सेवन में फोर बोन पेयर थी। इतना याद रख लोगे तो अपने आप याद आ जाएगा। फोन फोर पेयर्ड होती है एंड थ्री सिंगल होती है, जबकि इसमें eight are paired and one and single. तो लैक्रिमल बोन पेयर्ड होती है। दूसरी आती है मेलार, ये कैसी होती है? Malar is also paired bone. Malar भी पेयर पेयर्ड बोन होती है ना, हर मतलब पेयर्ड मतलब दो बोन का प्रेजेंट होना। फिर होता है एक मैक्जिला, मैक्जिला बोन होती है, ये कैसी होती है? ये भी पेयर्ड फॉर्म में होती है। <coughs> फोर्थ बोन आती है प्री मैक्जिला, प्री मैक्सिला कैसी होती है? ये भी पेयर्ड ही होती है, pre maxilla, maxilla, malar and lacrimal bone, ठीक है। अगला आता है पैलेटाइन बोन। पैलेटाइन बोन ये कैसी होती है? ये भी पेयर्ड होती है, ठीक है। सिक्स वन एज कौन कौन सी हो गई? लैक्रिमल हो गई, मेलर हो गई, मैक्सिला हो गई, प्री मैक्सिला हो गई और पैलेटाइन हो गई। अगली आती है नेजल बोन। नेजल बोन कैसी होती है? ये भी पेयर्ड फॉर्म में होती है, यानी दो होती है, ठीक है। एक आती है टेरिगॉइड बोन। ये सारी फेशियल बोन है, मतलब सारी फेस बना रही है ये, जितनी भी फेस जो होता है हमारी एनिमल बॉडी में उन सब का फॉर्मेशन, निर्माण ये सारी बोन मिलकर करती है, ठीक है। एक होता है टेरिगॉइड बोन, एक होता है टर्बिनेट बोन। ये कैसी होती है? ये भी पेयर्ड होती है भैया, आ रहा है समझ में? एक होती है नवी, एक होती ये होती है वोमर बोन। वोमर बोन अकेली ऐसी है जो सिंगल होती है, ठीक है, सिंगल बोन है, जबकि इसमें ऑसिपिटल बोन, इथेमॉइड बोन और स्फेनॉइड बोन सिंगल होती है, जबकि उसमें वोमर बोन में सिर्फ वोमर बोन सिंगल होती है, ठीक है। तो ये हमारी हो गई cranial bone and facial bone, ठीक है। अब देखो पूरी हमारे स्कल का निर्माण ये सारी बोन मिलकर करेंगी भाई, फेस का निर्माण फेशियल बोन करेंगे, क्रेनियल कैविटी का निर्माण क्रेनियल बोन करेंगे, लेकिन ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती है ये हम एक बार सुपरफिशियली देख लेते हैं, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे इनमें, मैं आपको यही समझाने की कोशिश करूंगा, ध्यान से समझना। सबसे पहले पढ़ते हैं हम फ्रंटल बोन। फ्रंटल बोन क्या होती है? This bone form the present in the anterior side of forehead. Forehead का निर्माण करती है ये, ठीक है। सुपरफिशियली हम समझेंगे कि ये बोन कहाँ प्रेजेंट होती है, फ्रंटल साइड कहाँ प्रेजेंट होती है भाई, एनिमल बॉडी है हमारी, उसमें फोरहेड का निर्माण कौन करती है? फ्रंटल बोन करती है, ठीक है। पैराइटल बोन, पैराइटल बोन मतलब लेटरल साइड में प्रेजेंट होती है हमारी, जैसे ये हमारा फोरहेड हो गया, ये हमारा पैराइटल हो गया ना, तो ये फ्रंटल की दो बोन और पैराइटल की ये बोन। फिर टेम्पोरल कहाँ होती है? टेम्पोरल हमारे यहाँ होती है, और ऑसिपिटल, ऑसिपिटल एक होती है वो यहाँ होती है, ठीक है। तो समझो, तो पैराइटल बोन कहाँ होती है? लेटरल साइड में प्रेजेंट होती है।
Lateral side of, of posterior part of skull, posterior part of skull, ठीक है। इंटरपैराइटल बोन मतलब पैराइटल के पास ही होती है। एक होता है टेम्पोरल बोन। टेम्पोरल बोन हमारे पोस्टीरियर साइड में प्रेजेंट होती है स्कल के, ठीक है, present posterior side of skull, ठीक है। ये क्या बनाती है? टेम्पोरल बोन से टेम्पोरल फोसा बनता है। नहीं नहीं, sorry sorry sorry, temporal bone are present formation of the lateral wall of thorax, lateral wall of skull. Lateral wall of skull कौन बनाता है? टेम्पोरल बोन बनाती है ना, पूरी लेटरल साइड में होती है, जैसे टेम्पोरल फोसा प्रेजेंट होता है ना। टेम्पोरल बोन से क्या निकलता है? टेम्पोरल फोसा निकलता है, हमारे ईयर से रिलेटेड होता है, ठीक है। फिर आता है ऑसिपिटल बोन। ऑसिपिटल बोन कहाँ होती है? एक सिंगल बोन होती है, ये तो पेड़ में होती है, दो दो होती है हमेशा ना। और देखो टेम्पोरल बोन दो होती है, पैराइटल बोन दो होती है, और फोरहेड में फ्रंटल बोन दो होती है, लेकिन ऑसिपिटल बोन सिंगल होती है और क्या बनाती है? पोस्टीरियर पार्ट ऑफ स्कल। आ रहा है समझ? फिर आती है इथेमॉइड बोन। इथेमॉइड कहाँ प्रेजेंट होती है? तो ethmoid bone are present between the cranial cavity and nasal cavity के बीच में प्रेजेंट होती है, present between cranial cavity and nasal cavity. ये जब आप प्रैक्टिकल में बोन देखोगे स्कल की तब आपको सब कुछ समझ आ जाएगा, ठीक है। इथेमॉइड बोन कहाँ प्रेजेंट होती है? क्रेनियल कैविटी और नेजल कैविटी के बीच में। और स्फेनॉइड बोन ये क्या करती है? The floor of the cranial cavity कौन बनाती है? यही बनाती है, ठीक है, floor of the cranial cavity कौन बनाती है? स्फेनॉइड बोन बनाती है। ये कैसी होती है? सिंगल होती है। इथेमॉइड बोन भी सिंगल होती है ना, नेजल कैविटी से अटैच होती है, क्रेनियल कैविटी और नेजल कैविटी के बीच में पाई जाती है। ऑसिपिटल बोन पोस्टीरियर पार्ट बनाती है। अब आता है हमारा फेशियल बोन। ये तो हो गया हमारा क्रेनियल बोन, सात होती है, सात के बारे में हमने पढ़ लिया, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं फेशियल बोन के बारे में। अब देखो ये होती है हमारी, तो पहले हम पढ़ेंगे सॉरी लैक्रिमल बोन, ठीक है। लैक्रिमल बोन कहाँ होती है? लेटरल साइड में, lateral anterior side of skull, यानी लैक्रिमल, लैक्रिमल बोन क्या बनाती है? लैक्रिमल सैक बनाती है ना, लेटरल साइड में प्रेजेंट होती है यहाँ पे, ठीक है। और ये क्या बनाती है? लैक्रिमल सैक फॉर्मेशन करती है, ठीक है। फिर आती है मोलर बोन। मोलर बोन कहाँ होती है? Molar bone is also present the lateral side, anterior lateral side of skull.
of skull. यानी आप देखोगे तो ये हमारी यहाँ तो लैक्रिमल बोन होती है, यहाँ हमारी क्या होती है, मोलर बोन होती है, ठीक है। अब आती है maxilla. Maxilla very important bone. The maxilla is the maxilla is present in paired form and it is formation of the upper jaw of skull, upper jaw of skull, ठीक है, अपर जॉ बना रही है and roof of the skull, roof of the skull ये बनाती है मैक्सिला, है ना, पेयर्ड फॉर्म में होती है। फिर आती है प्री मैक्सिला। प्री मैक्सिला क्या करती है? The anterior part of upper jaw किसके द्वारा बनाया जाता है? प्री मैक्सिला के द्वारा। जब जैसे ही आप बोन देखोगे ना सबको समझ आएगा कि मैक्सिला यहाँ होती है, प्री मैक्सिला यहाँ होती है ना। The anterior part of upper jaw किसके द्वारा बनाया जाता है? प्री मैक्सिला के द्वारा, ठीक है। अब आता है पैलेटाइन बोन। पैलेटाइन बोन क्या होती है? देखो हमारी होगी नेजल कैविटी। नेजल कैविटी में जो अपर पार्ट होता है, यानी upper part of nasal cavity, palatine bone क्या बनाती है? Upper part of nasal cavity. Nasal cavity का जो ऊपर वाला अपर पार्ट होता है वो पैलेटाइन बोन के द्वारा बनाया जाता है, ठीक है। फिर आता है नेजल बोन। नेजल बोन क्या होती है? नेजल कैविटी का रूफ बनाती है ना, रूफ ऑफ नेजल कैविटी किसके द्वारा बनाया जाता है? नेजल बोन के द्वारा। फिर आता है टेरिगॉइड बोन। देखो टेरिगॉइड बोन क्या बनाती है? Lateral wall of nasal cavity. Nasal cavity का लेटरल वॉल किसके द्वारा बनाया जाता है? टेरिगॉइड बोन के द्वारा। रूफ किसके द्वारा बनाया जाता है? नेजल बोन के द्वारा। Upper part of nasal cavity किसके द्वारा बनाई जाती है? पैलेटाइन के द्वारा। और जो बीच में नेजल सेप्टम होता है वो किसके द्वारा बनाया जाता है? वोमर बोन के द्वारा, ना। नेजल सेप्टम का फॉर्मेशन कौन करता है? वोमर बोन करती है। और यही एक सिंगल बोन है जो सिंगल फॉर्म में प्रेजेंट होती है, बाकी सब पेयर्ड फॉर्म में होती है। तो ये हमारी पूरी हो गई फेशियल की बोन, तो स्कल की बोन। सात कितनी कितनी क्रेनियल बोन होती हैं? सात बोन प्रेजेंट होती है ना क्रेनियल बोन, जिसमें से चार पेयर्ड होती है और तीन सिंगल। जबकि यदि हम फेशियल बोन पे जाएं तो नौ बोन प्रेजेंट होती हैं, जिसमें से आठ पेयर्ड फॉर्म में होती है और एक सिंगल फॉर्म में प्रेजेंट होती है, ठीक है। सिंगल फॉर्म में कौन सी होती है? वोमर बोन प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं, हमारी एक बोन बची है इसमें पूरे हमारे स्कल में, एक होती है मैंडिबल बोन। कौन सी? मैंडिबल। तो हम अब वो समझते हैं मैंडिबल बोन कौन सी होती है।
देखो जो मैंडिबल बोन है हमारी क्या बनाती है, लोअर जो बनाती है, form lower jaw of skull, form lower jaw of skull. भाई लोअर जॉ ऑफ स्कल किसके द्वारा बनाया जाता है, अपना मैंडिबल के द्वारा। ये मैंडिबल है पूरी, ध्यान रखना, ये लेटरल सरफेस है और ये हमारी मीडियल सरफेस है, ठीक है। It have to, मतलब पेयर्ड फॉर्म में होती है मैंडिबल, ये आपको पता है, पता ही होगा, पेयर्ड फॉर्म में होती है। लोअर जो बनाती है ना, अपर जो किसके द्वारा बनाया जाता है, मैक्सिला के द्वारा, वो भी पेयर्ड फॉर्म में होती है, ठीक है। अब देखो ये जो हमारी पूरी बॉडी मैक्सिला है, इसके दो सरफेस होती है, एक होती है लेटरल, एक होती है मीडियल, ठीक है। ये दूसरी साइड है, ये पहली बोन तो ये रही ब्लैक कलर में, और जो रेड कलर में है ये दूसरी मैंडिबल है और उसका मीडियल व्यू दिखाया हुआ है, ठीक है। The mandible have one body and have one ram. It is divided in the mandibular जो बॉडी है वो रैम और एक तो होता है रेमी एंड एक होता है बॉडी, ठीक है। टू पार्ट्स में ये डिवाइड होता है। बॉडी कौन सी होती है, ये होती है। तो बॉडी कौन सी हो गई, पहले अपन पढ़ेंगे body. The horizontal part of the mandible, this is called horizontal part of mandible, this is called body of mandible, and it have two parts, one is anterior and second is, जिसे हम इंसाइजर भी बोलते हैं ना, एंटीरियर में इंसाइजर तीत होते हैं इसलिए इंसाइजर बोला जाता है इसे। और दूसरा पोस्टीरियर, पोस्टीरियर को क्या बोला जाता है, मोलर, ठीक है। तो ये हो गई हमारी पूरी बॉडी। अब आता है रैम। रैमी क्या होता है, second one is rami, the second one is rami. Rami क्या है, the vertical part of mandible, ये पूरा वर्टिकल पार्ट है, है ना। तो the vertical part of mandible, this is called rami. जो रेमस होता है हमारा, रेमी होता है, have two surface, two angle and two border. जो पूरा हमारा रेमी होता है ये क्या रखता है, दो सरफेस रखता है, दो एंगल रखता है एंड दो बॉर्डर रखता है। अब सबसे बड़ी खास बात जो इधर मैं लिख रहा हूं, जो हमारा डोर्सल एंगल है, dorsal angle have one coronoid process, one Coronoid process and one condyloid process. एक होता है कॉन्डिलॉइड प्रोसेस, एक होता है कोरोनॉइड प्रोसेस, ठीक है, कॉन्डिलॉइड प्रोसेस। हमें सिर्फ इतना याद रखने की जरूरत है, ठीक है। अब आपको पता ही है यहाँ कौन सा तीथ होता है, मोलर तीथ है ना, और प्रीमोलर तीथ, ये सब होता है यहाँ पे, है ना। ये मोलर तीथ, ये प्रीमोलर तीथ, ये सब होते ही हैं। बाकी इंसाइजर तीथ यहाँ होते हैं एंटीरियर बॉर्डर पे, है ना, बॉडी के पे। और डोर्सल जो एंगल होता है वो ये हमारा डोर्सल एंगल है, क्या रखता है, वन कोरोनॉइड प्रोसेस और वन कॉन्डिलॉइड प्रोसेस, ठीक है। तो ये हमारा हो गया पूरा मैंडिबल। मैंडिबल को इंक्लूड करके पूरा हमारा हो गया स्कल। सिर्फ मैंडिबल को छोड़ के सारी स्कल की बोन किससे जुड़ी होती है, स्यूचर से होती है, जो कि एक तरह का फाइब्रस जॉइंट है, यानी इमूवेबल जॉइंट है, ठीक है। ये तो हो गया हमारा मैंडिबल पूरा कंप्लीट। अब हम पढ़ चुके हैं अभी तक पूरी स्कल की बोन, यानी एक्सियल स्केलेटन में तीन चीज आती थी, कौन कौन सी, स्कल, रिब्स, वर्टिब्री कॉलम और स्टर्नम, चार चीज आती थी, ठीक है। हमने ये तो पढ़ लिया अभी तक कि ऑक्स की कैसे होती है ना, लेकिन देखो अभी तक हम पढ़ चुके हैं ऑक्स के बारे में, स्कल ऑफ ऑक्स है ना, स्कल हमारी कंप्लीट हो चुकी है। लेकिन हम हॉर्स के बारे में कई बार पूछ लेते हैं कि the difference between horse and ox in skull. Skull में जो हमारे सिर की हड्डियां हैं उसमें क्या क्या अंतर होता है, तो देखो पांच, चार पांच अंतर हम पढ़ेंगे। पहला, the skull of horse, in case of horse में कॉर्नुअल प्रोसेस एब्सेंट होता है। अभी कॉर्नुअल प्रोसेस क्या होता है, जब आप हॉर्स की स्कल देखोगे तो जहां सींग निकलता है ना उसको कॉर्नुअल प्रोसेस बोलते हैं, और उसमें हॉर्स में एब्सेंट होता है ना, इन हॉर्स, हम हॉर्स में पढ़ रहे हैं अब, ठीक है। दूसरा, जो मैंडिबुलर के जो दोनों दो मैंडिबल होती हैं, दोनों बोथ मैंडिबल, ये कंप्लीटली फ्यूज होती है, is completely fused. लेकिन इन केस ऑफ ऑक्स ये कंप्लीटली फ्यूज नहीं होती हैं दोनों मैंडिबल, ठीक है, पीछे की साइड से। थर्ड वन ही चीज, जब मैंडिबल में कैनाइन टीथ के लिए जो एल्वियोलर मैंडिबल है, alveolar A L U L A R, alveolar border of mandible is found for canine teeth, ठीक है, कैनाइन टीथ इसमें प्रेजेंट होते हैं, मतलब कैनाइन टीथ के लिए एल्वियोलर बॉर्डर में, एल्वियोलर बॉर्डर में कैनाइन टीथ के लिए जगह होती है इसमें इन केस ऑफ हॉर्स में, ठीक है। फोर्थ वन देखें हम तो स्कल is, तो स्कल जो होती है वो क्या होती है, लॉन्ग होती है एंड फोर साइडेड होती है, ये ध्यान रखना, हॉर्स की जो बोन होती है वो फोर साइडेड होती है और लॉन्ग होती है, ठीक है। तो ये डिफरेंस हम जनरली पढ़ते हैं किसमें, हॉर्स में एंड ऑक्स में। तो हमारी स्कल यहाँ पे कंप्लीट हुई है। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे the vertebrae column, sternum and ribs, ठीक है। उससे हमारा कंप्लीट होगा एक्सियल स्केलेटन, ठीक है। Okay, thank you.